Hey so what's up guys, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा बहुत सारे लोगों के साथ ये फ़ैन के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम आ रहा है, इसका कैसे सॉल्यूशन कर सकते हैं आप, इसको आज वीडियो के दौरान आपको बताएंगे। और आप एक बात समझ लो, इसको रिपेयरिंग थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये जो कंपोनेंट इसके अंदर यूज़ किया गया है वो नॉन रिपेयरिंग वाला ही है। हाँ, छोटा मोटा अब पावर सप्लाई पे कुछ प्रॉब्लम आ रहा है या फॉल्टी आ रहा है, मैं बताऊंगा इस पावर सप्लाई पे थोड़ा प्रॉब्लम है, क्यों प्रॉब्लम आ रहा है वो भी मैं आपको साथ शेयर करूंगा। और आपके साथ ये जो मेन फंडा रहता है, आप एक मैग्नेट, इसके अंदर जो मैग्नेट दिया हुआ रहता है उसका पावर कैसे घट गया या सही है वो पता करने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा इसका मैग्नेट का पावर कैसे घट गया और कैसे आप पहचानोगे इसका मैग्नेट का पावर घट गया। ये पुराना वाला फ़ैन है मेरा, ये नया वाला पूरा न्यू वाला फ़ैन है, ठीक है। ये देखो renasa अपग्रेड वाला जो मॉडल है वही वाला आपको दिखाया। और दोनों के अंदर जो ड्राइवर बोर्ड है अलग अलग ड्राइवर बोर्ड है। ये छोटा वाला ड्राइवर बोर्ड है, यहाँ पे आपको खोल के भी दिखा दूँगा। ये देखो ये छोटा वाला ड्राइवर बोर्ड है और इधर जो लगा हुआ है ये बड़ा वाला driver board with S M P S, जो कॉम्बो बोर्ड आप लोग बोलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ये पूरा नया चीज़ है और ये मेरा ओल्डर मॉडल है, ठीक है। ये दोनों के अंदर क्या अंतर तो है ही, लेकिन इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसको किसी भी पार्ट्स आपको नहीं मिल रहा है या कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है रिपेयरिंग की वजह से, आप रिपेयरिंग कर नहीं पा रहे हो, ये ख़राब होने से वजह से या पावर सप्लाई ख़राब होने की वजह से आप रिपेयरिंग कर नहीं पा रहे हो, तो बिल्कुल मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको सोल्यूशन दे दूंगा। या पार्ट्स वगैरह कुछ चाहिए तो मैं मेरे को कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको हेल्प करवा सकता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा नया चीज़ है, अभी तक मैंने इसको यूज़ नहीं किया और ये मैंने तीन साल से यूज़ कर चुका हूँ। इसको अंदर क्या क्या प्रॉब्लम मेरे को फेस करना पड़ा वो भी मैं बताऊंगा इस वीडियो के दौरान, आप वीडियो पे बने रहिए। और यहाँ पे आपको बताऊंगा ये जो मैग्नेट का पावर, ये मैग्नेट का पावर कैसा है और कैसे आपको पता चलेगा ये मैग्नेट का पावर घट गया, वो आपको एक बात ध्यान से देखना पड़ेगा। यहाँ पे यहाँ पे देखो ये जो मैग्नेट है इसको मैंने साइड कर रहा हूँ और ये पुराना वाला मैग्नेट, ठीक है। इसको मैंने पूरा फुली फोर्स में इसको घुमाऊंगा, यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखो कितने बार रोटेशन लिया है, तीन से चार बार रोटेशन लेने के बाद ये बंद हुआ। फिर से दोबारा मैं ये फुली रोटेशन कर रहा हूँ, तीन से चार रोटेशन लेने के बाद ये फिर से ये बंद हो रहा है। और यहाँ पे नया वाला चीज़ अब देखो, ये देखो ये नया वाला, ये पूरा बिल्कुल नया है। और इसके अंदर एक बात है, ये न्यूडोनियम मैग्नेट पे है, चाहे न्यूडोनियम मैग्नेट हो चाहे आपका नॉर्मल वाला मैग्नेट हो, परमानेंट मैग्नेट हो, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपको मैग्नेट का पावर चेक करने के लिए एक मतलब सहज सा उपाय आपको बताऊंगा। ये देखो इसको घुमा रहा हूँ, कितना बार रोटेशन किया है, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो बार। ये देखो ये देखो कितने बार रोटेशन किया है, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो बार, एक से दो बार। यहाँ पे देखो एक से दो बार रोटेशन होने के बाद ही ये बंद हो रहा है। और दोबारा इसको दिखाऊं, ये देखो, अब देखो कितने बार रोटेशन कर रहे हैं और स्मूथ रोटेशन कर रहे हैं। अगर आपके फ़ैन या किसी भी bldc fan को आपको रोटेशन अच्छे से हो रहा है, मतलब आपका मैग्नेट का पावर घट गया। अब ये समझ लो आपका यहाँ पे जो मैग्नेट लगा हुआ है इसका पावर घट गया। क्यों घट गया आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे जब मैं घुमा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जब मैं घुमा रहा हूँ ये एलईडी इंडिकेशन कर रहा है क्योंकि इसके अंदर पावर जनरेट हो रहा है। जब इसके अंदर पावर जनरेट होगा और ये मैग्नेट का पावर ऑलरेडी यहाँ पे बैठा हुआ है तो इसको रोकने की ट्राई करेगा, इसी का ही फंडा है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो नया वाला फ़ैन है, ये देखो ये कितना टाइट भी हो रहा है मेरा, ये कितना टाइट भी हो रहा है और ये रुक भी रहा है, जल्दी से जल्दी रुक रहा है। और इसको मैं बताना चाहता हूँ, ये जो मैं पावर सप्लाई में मेरा ये जो कार्ड थोड़ा फॉल्टी आया, मतलब दो साल बाद इसको प्रॉब्लम आया था, दो साल नहीं है तीन साल के करीब करीब हो गया। और यहाँ पे पावर सप्लाई में क्या फॉल्टी है वो मैं आपको बताऊँगा। पहली बात जो है, ये जो ड्राइवर बोर्ड आप देख रहा होगा, ये ड्राइवर बोर्ड का मेरा जो प्रॉब्लम हो रहे थे मैंने इसको रिप्लेस करवा दिया है। ये अभी नया ड्राइवर बोर्ड है। ये जो ड्राइवर बोर्ड के साथ प्रॉब्लम हो रहे थे, ये प्रॉब्लम हो रहे थे इसी की वजह से, मतलब ये रुक रुक के चल रहे थे, रुक रुक के चल रहे थे। मतलब आप समझ लो इसका ड्राइवर बोर्ड ख़राब है या कुछ भी। देखो इसके अंदर एक सॉफ्टवेयर डाला हुआ रहता है, अगर ये सॉफ्टवेयर सही से वर्क नहीं कर रहे, इसीलिए मैंने आपको एक ट्रिक बताया। अगर ये सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है, कार्ड का कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आपको रीसेट करके, रीसेट का प्रोसेस आपका अभी तक नहीं देखा होगा। आई बटन पे मैं वो जो वाला वीडियो है इसका रीसेट कैसे करना है वो मैंने डाल दिया है, वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर अगर रीसेट करने के बाद भी आपको प्रॉब्लम सोल्यूशन नहीं हो रहा है तो ये कार्ड आपको चेंज करना पड़ेगा, ये ड्राइवर कार्ड आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो मेरे से कॉन्टैक्ट कीजिए, मैं आपको हेल्प करवा सकता हूँ। और यहाँ पर ये जो पावर सप्लाई है, ये मेरा प्रॉब्लम आया था, मैं आपको बता रहा हूँ ये क्या प्रॉब्लम आ रहा था। ये जो ड्राइवर बोर्ड के अंदर जो पावर सप्लाई रहता है, ठीक है, ये ड्राइवर बोर्ड के अंदर जो पावर सप्लाई रहता है उसके अंदर ये मतलब थोड़ा बॉडी हो रहे थे, बॉडी मतलब ये टेस्टर जल रहे थे। और मैंने वोल्टेज भी चेक किया था, वो लगभग लगभग सत्तर से अस्सी वोल्ट मतलब ये जो आउटपुट वोल्टेज में ये बॉडी के साथ आ रहे थे। उसमें क्या किया मैंने, जो जो पावर सप्लाई की जो पीएफ रहता है वो पीएफ लीकेज होने की वजह से, मतलब एसी साइड से जो पीएफ रहता है वो पीएफ लीकेज होने की वजह से ये फॉल्टी आ रहे थे। तो मैंने पीएफ को उसको चेंज कर दिया, तो यहाँ पे ये पावर सप्लाई सही हो गया। और जो जी बंदा इसको बोल रहे थे भाई इसको जो ड्राइवर आईसी या वगैरह रिपेयर करने के प्रोसेस बताओ, देखो मैं अब सीधी सी फंडा आपको बता रहा हूँ, इसका रिपेयर करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपको बता रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आप देखोगे आपके पास अगर हो तो ज़्यादा से ज़्यादा ये ड्राइवर आईसी ही उड़ जाते हैं। अगर आप चाइना से बल्क में इसको मंगवा सकते हैं तो आप रिपेयर करवा सकते हैं, मैं आपको सलाह दूंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा बल्क में आप लेके भी क्या करोगे, उसके उससे अच्छा तो आप एक नया ड्राइवर बोर्ड ही ख़रीद लो, आपको सही हो जाएगा और मेहनत भी इतना नहीं करना पड़ेगा। यही मैं सलाह दूंगा, क्योंकि बहुत सारे बंदे को मेरे को बोलता है ये रिपेयर होने वाला है या नहीं। देखो रिपेयर तो सब कुछ होता है, लेकिन होने का कुछ प्रोसेस रहता है। अगर इसको आप बल्क में लेने जाओगे तो कम से कम आपको ये ड्राइवर बोर्ड से बहुत ज़्यादा आपको कॉस्ट देना पड़ेगा, उसको बाद ये जाके रिपेयर होने वाला है। तो इसीलिए इस वीडियो का मकसद मेरा यही है, आपके साथ या कुछ भी एटमबर्ग के साथ प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे से ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको ज़रूर हेल्प करवा दूंगा। और आगे चल के कुछ भी प्रॉब्लम आपको फ़ैन आपका फ़ैन में आएगा तो मेरे को ज़रूर व्हाट्सअप या मेरा चैनल बैनर पे व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ से आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपको हेल्प करवा दूँगा। और ये जो दो मेजर प्रॉब्लम मैंने बताया है, ये मैग्नेट का प्रॉब्लम और ये ड्राइवर बोर्ड का प्रॉब्लम है, ये आप लोगों के साथ भी आ सकता है। अगर आ गया तो मेरे से ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। अगर वो रीसेट के प्रोसेस में आपको सॉल्यूशन हो गया तो आपका हंड्रेड परसेंट सही हो गया है, लेकिन अभी मतलब रीसेट के बाद भी आपका प्रॉब्लम दिखा रहा तो भी इसका चेंज करना पड़ेगा। और मैग्नेट का जो प्रोसेस होता है, मतलब मैग्नेट का पावर कैसे आपको चेक करना है, वो मैंने तो वीडियो पे बता दिया। आप बिल्कुल इसको ट्राई कर सकते हैं और देख भी सकते हैं आपका मैग्नेट का पावर सही है अभी तक या नहीं। आई होप आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक्स कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे नए नए टेक्नोलॉजी वाले वीडियो देखने के लिए। आज के लिए वीडियो इतना ही है। टेक केयर, बाय बाय।